हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं Rajan Chaudhary, motivational speaker and career counsellor. आज बात करूंगा टिप नंबर दो की, जॉब टिप नंबर दो। Interview के दौरान हमारे रिप्लाईज ही ये डिसाइड करते हैं कि हमें जॉब मिलेगी या नहीं मिलेगी, और अगर मिलेगी तो कितना पैकेज मिलेगा। आपने भी देखा होगा कि कई बार अच्छी क्वालिफिकेशन रखने के बाद भी Interview में सेलेक्ट नहीं हो पाते हैं, और वहीं कुछ लोग नॉर्मल क्वालिफिकेशन रखने के बाद भी सेलेक्ट हो जाते हैं। इस वीडियो में मैं Interview में पूछे जाने वाले कुछ क्वेश्चंस के बारे में बताऊंगा और उन क्वेश्चंस का सही रिप्लाई कैसे दें इसका तरीका भी बताऊंगा। जॉब की सर्च करते टाइम हमें बहुत सारे इंटरव्यूज देने पड़ते हैं। इंटरव्यूज के दौरान हमें कई क्वेश्चंस के रिप्लाई देने होते हैं। आपने इंटरनेट में Interview से जुड़े हुए कई वीडियोस देखे होंगे जिनमें इंटरव्यूज में पूछे जाने वाले क्वेश्चंस और उनके answers मौजूद होंगे। पर यह वीडियो थोड़ा सा अलग होगा, क्योंकि थोड़ा सा अलग क्यों होगा? क्योंकि यहां मैं Interview के क्वेश्चंस और आंसर के अलावा यह बताऊंगा कि Interview के दौरान Interview लेने वाला किन खास चीजों पर गौर करता है और साथ ही साथ आंसर देते टाइम ज्यादातर लोग गलतियां क्या करते हैं। तो आइए बात करते हैं Interview में पूछे जाने वाले कुछ क्वेश्चंस, उनके रिप्लाईज और रिप्लाईज देने के सही तरीके। तो आज मैं बात करूंगा दूसरे जॉब टिप की। हमारी कंपनी के बारे में आप क्या जानते हैं या आपने इस जॉब के बारे में कहां से सुना? सोचो, क्या जानना चाहता है Interview लेने वाला? इस क्वेश्चन के आंसर के थ्रू Interview लेने वाला यह जानना चाहता है कि आप जॉब के लिए कितना सीरियस हैं। वो ये जानना चाहता है कि आप करके आए हैं तैयारी या फिर नहीं, या बस ऐसे ही Interview देने के लिए आ गए हैं। इस क्वेश्चन का आंसर देने में वो लोग जरूर अटकते हैं जो होमवर्क करके नहीं आते या जिन्होंने कंपनी के बारे में कोई रिसर्च ही नहीं कर रखी होती। क्या गलती करते हैं ज्यादातर लोग? ज्यादातर लोग इस तरह के रिप्लाईज देते हैं जो Interview देने वाले पर कोई खास प्रभाव नहीं छोड़ पाता। दोस्तों के थ्रू जॉब के बारे में पता चला, अपनी कंपनी, आपकी जो कंपनी है वो एरिया में बेस्ट है, सिर्फ इतना ही काफी नहीं है। क्या है सही रिप्लाई या सही रिप्लाई देने का तरीका? सोचो, आप सही रिप्लाई कुछ इस तरह से दे सकते हैं, आपकी कंपनी इस एरिया में पांच साल से लीडर है, आपकी कंपनी दो को 2017 में, 2018 में कुछ भी अवार्ड मिला, सर्च करना पड़ेगा आपको, रिसर्च करना पड़ेगा।
आपकी पहुंच देश विदेश के इन एरियाज में है। न्यूज़पेपर से जहां वैकेंसी के बारे में पता चलने पर मैं यहां पर आया हूं। मुझे यकीन है कि यहां काम करके मुझे बहुत कुछ सीखने को मिलेगा और मेरे एक्सपीरियंस कंपनी के लिए बड़े प्रॉफिटेबल होंगे। आप कंपनी के स्ट्रगल और एम के बारे में भी बता सकते हैं। अगर आप किसी जॉब फेयर में आए हैं या फिर आपको कोई इंटरव्यू देने के लिए आप कहीं भी गए हैं तो भी आप इंटरनेट के थ्रू कंपनी की वेबसाइट में जाकर के कंपनी के बारे में बेसिक जानकारी पता लगा सकते हैं, जो आपको इंटरव्यू में बहुत हेल्प करेगी। तो ये था जी मेरा जॉब इंटरव्यू टिप नंबर दो। फिर से हाजिर होऊंगा नए टिप के साथ। तब तक के लिए वेट करिए, खड़े हो जाइए, लगाइए जार और तैयारी कीजिए इंटरव्यूज़ की। जो Jobs आ रही हैं उन पर जाइए, इंटरव्यूज़ दीजिए। आपकी मतलब की वैकेंसीज नहीं है तब भी जाइए, कुछ सीखने को मिलेगा। इंटरव्यूज़ ज़रूर दिया करो। कई बार क्या होता है कि सैलरी कम है, मैं इंटरव्यू देने क्यों जाऊं, टाइमिंग ज़्यादा है, मैं इंटरव्यू देने क्यों जाऊं। भाई जाओ, उठो, जाओगे तो सीखोगे, जाओगे नहीं तो सीखोगे कैसे, समझे? Thank you so much, मुस्कुराते रहो। Thank you.